Hi viewers, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे गुजरात के डाकोर शहर के फेमस गोटे की रेसिपी। ये जो गोटे हैं ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं और इसे बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। वैसे तो इंस्टेंट गोटे बनाने के लिए आपको इसका प्रीमिक्स मार्केट में इजीली मिल जाएगा, लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि बगैर किसी प्रीमिक्स का इस्तेमाल किए हुए घर पर आसानी से मिल जाने वाले सामान का इस्तेमाल करके हम इन गोटों को कैसे बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सबसे पहले हम गोटे का मसाला तैयार कर लेंगे। तो मसाला तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक टीस्पून साबुत धनिया, हाफ टी स्पून सौंफ, हाफ टी स्पून काली मिर्च और हाफ टी स्पून सफ़ेद तिल। इन सारे इंग्रेडिएंट को हम मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। तो लगातार चलाते हुए तकरीबन एक से डेढ़ मिनट के लिए हमें इसे रोस्ट करना है। गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा करने के बाद मिक्सी जार में दरदरा पीस लेंगे। अब हम गोटे का घोल तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक कप बेसन लिया है। इस बेसन को हमने ऑलरेडी छान लिया है। साथ ही में हम गोटों को क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें ऐड कर देंगे आधा कप रवा यानी कि सूजी। अब हम इसमें ऐड करेंगे पौना चम्मच यानी कि थ्री फोर्थ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून नमक, एक टेबलस्पून चीनी और एक चौथाई टीस्पून हींग। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून जीरा पाउडर। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ गोटे का मसाला। आप देख सकते हैं कि हमने इसे मिक्सी जार में दरदरा पीसा है, इसका फाइन पाउडर नहीं बनाया। और ऐड कर देंगे हाफ टेबलस्पून अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। देखिए, अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद हो तो आप इसमें दो छोटी हरी मिर्च को बारीक काट कर भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे इसका मेन इंग्रेडिएंट। तो यहाँ पर हमने दो टेबलस्पून फ्रेश मेथी ली है। अगर आपके पास फ्रेश मेथी अवेलेबल ना हो तो आप इसकी जगह एक टेबलस्पून कस्तूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं। इन सारे इंग्रेडिएंट को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका गाढ़ा घोल तैयार कर लेंगे। देखिए, पानी हम एक साथ ऐड नहीं करेंगे, नहीं तो घोल पतला हो जाएगा। थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते रहेंगे और इसे मिक्स करते रहेंगे। तो तकरीबन एक तिहाई कप पानी का इस्तेमाल करके हमने इस घोल को तैयार कर लिया है। अब मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी बताती हूँ। ये देखिए कितना गाढ़ा है ये। ये इसकी परफेक्ट कंसिस्टेंसी है, इससे ज़्यादा पतला हम इसे नहीं रखेंगे। अब हम इस घोल में ऐड करेंगे हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा और इस बेकिंग सोडा को एक्टिवेट करने के लिए और गोटों को बढ़िया सा टेस्ट देने के लिए हम इसमें एक टेबलस्पून नींबू का रस ऐड कर देंगे। अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारा जो घोल है वो कितना फ्लफ़ी होने लगा है। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून गरम तेल। तेल को हम अच्छी तरह गरम करने के बाद ही इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्योंकि हमने इस घोल में बेकिंग सोडा ऐड किया है तो बेकिंग सोडा ऐड करने के बाद हमें इसे रखना नहीं है, तुरंत ही हम इसके गोटे तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर गोटे बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट घोल तैयार हो चुका है। गोटों को फ्राई करने के लिए हम जब तेल अच्छे से गर्म कर लेंगे तब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चुटकी नमक। तो यहाँ पर नमक ऐड करने से क्या होगा कि हमारे जो गोटे हैं वो लंबे समय तक क्रिस्पी रहेंगे और ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब नहीं करेंगे। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और हमारे तैयार किए हुए घोल में से इस तरह हम गोटे बनाकर इसमें ऐड कर देंगे। देखिए गोटे की जो एक्चुअल साइज़ है उससे थोड़ी छोटी साइज़ के गोटे हम तेल में ऐड करेंगे क्योंकि फ्राई होने के बाद इसकी साइज़ बढ़ जाती है। अब इनकी साइड्स को चेंज करते हुए हर तरफ से इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए यहाँ पर एक बात का ध्यान रहे कि गोटों को फ्राई करते वक्त हम गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। अगर हमने इनको हाई फ्लेम पर फ्राई कर लिया तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। गोटे का कलर जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम इनको तेल में से निकाल लेंगे और इसका सारा तेल हम अच्छे से झाड़ लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नमक ऐड करने से गोटों ने ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब नहीं किया। बाकी के बचे हुए घोल में से भी हम इस तरह मीडियम फ्लेम पर गोटे फ्राई कर लेंगे। अब हमारे बनाए हुए गोटों को हम फ्राई की हुई हरी मिर्च के साथ सर्व कर लेंगे। ये देखिए ये गोटे बाहर से कितने क्रिस्पी हैं, साथ ही में अंदर से कितने सॉफ्ट बनकर तैयार हुए हैं।
अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।